Pakistan भारत से हर बार युद्ध में मात खा चुका है। Pakistan की हार की निशानियों के रूप में उनके युद्ध के टैंक भारत के कई शहरों में मौजूद हैं। अजमेर में भी विजय स्मारक पर 1971 में जीता गया एक टैंक है जो भारत की विजय गाथा का गुणगान कर रहा है, लेकिन सरकार और प्रशासन की अनदेखी की वजह से उनकी बदहाली की तस्वीरें सामने आई हैं। इसे लेकर हिंद सेवा दल के प्रमुख ने हमसे खास बातचीत की। अजमेर से हमारे संवाददाता पवन अटारिया की ये रिपोर्ट देखिए।
सन 1971 में हुए भारत-पाकिस्तान के युद्ध के दौरान भारतीय सेना ने Pakistan के एक टैंक को ध्वस्त किया था और उस टैंक को आज अजमेर में बजरंगगढ़ चौराहे पर पूर्व में स्थापित किया गया था और आज ये अपनी बदहाली पर आंसू बहा रहा है। जिला प्रशासन, राजनीतिक संगठनों द्वारा इस स्थल की कोई देखरेख नहीं हो रही। यहाँ पर आए दिन खानाबदोश युवक अपना जमावड़ा लगाकर रहते हैं और जो आने वाले सैलानी हैं, जायरीन हैं, पर्यटक हैं, वह यहाँ से अजमेर की गलत छवि अपने साथ लेकर जाते हैं। आप तस्वीरों में देख रहे हैं, ये Pakistan का टैंक है जो कि सन 1971 में भारत Pakistan के बीच हुए युद्ध में जब भारतीय सेनाओं ने पाकिस्तानी सेना को हरा दिया था और उनका एक टैंक भारतीय सैनिक अपने कब्जे में लेकर अजमेर लेकर आ गए थे। उस दौरान जब सरकार ने इस टैंक को यहाँ पर रखा था तब तक तो यहाँ पर बहुत अच्छे से व्यवस्थाएं जिला प्रशासन की, सरकार की हुआ करती थी, मगर जैसे जैसे समय बीतता गया और ये जो स्मारक है बदहाली के दौर से अब गुजर रहा है। बात कर लेते हैं एक बार हिंद सेवा दल के हमारे साथ में जो सहयोगी हैं, जो इनकी देखरेख हमेशा यहाँ पर करते रहते हैं और 15 अगस्त और 26 जनवरी के दिन यहाँ पर विभिन्न आयोजन भी कराए जाते हैं। वैसे क्या इस टैंक की आ, जब ये जीता गया था कब से यहाँ पर है और क्या इसकी विशेषता है?
ये भारत की शान है एक तरह से, क्योंकि भारत ने इस सैनिकों ने अपनी कुर्बानियां देकर इस टैंक को विजय प्राप्त करके यहाँ लेके आए। मगर बदकिस्मती हमारे समाज की है, बदकिस्मती प्रशासन की रही है, राजनेताओं की रही है कि ऐसी महापुरुषों ने जो कुर्बानियां देके प्राप्त की चीज़ें आज हम उनकी देखभाल नहीं कर पाते, क्योंकि शायद हमने वो कुर्बानियां नहीं दी, हमारे लोगों ने कुर्बानी दी। अगर जिस दिन हम कुर्बानियां देंगे तो उनकी कुर्बानियों का महत्व समझेंगे। जब तक हम अपने सैनिकों की, अपने महापुरुषों की अगर कदर ना करेंगे तो आप आने वाली पीढ़ी को क्या संदेश देंगे? आने वाली पीढ़ी को आपको अगर अच्छा संदेश देना है, देशभक्त बनाना है, तो जो सैनिक, जो देशभक्त जिन्होंने कुर्बानियां दी है, हमें उनको भी महत्व देना चाहिए।
अच्छा, ये कब जीता गया था और कैसे लेकर आए यहाँ पर?
ये 71 की लड़ाई में Pakistan से जीत कर ये हमारे सैनिकों ने इसको यहाँ लाके रखा और जब से लगभग हर वर्ष इसमें कार्यक्रम भी हो रहे हैं। हम भी कार्यक्रम विजय दिवस पे कार्यक्रम करते हैं, 15 अगस्त को, 26 जनवरी को रेगुलर। हिंद सेवा दल लगभग यही नहीं, अजमेर के सारे स्मारकों का रंग रोगन में साफ सफाई करती आ रही है, देखभाल करती आ रही है। मैं कुछ कारणवश से कुछ दो तीन सालों से हम इसकी देखभाल नहीं कर पा रहे हैं, उसके लिए शायद हमें भी खेद है।
जी, क्या नाम है आपका?
आर के महावर, हिंद सेवा दल अध्यक्ष।
बिल्कुल, आर के महावर जी ने जानकारी दी है। और अभी हम जब ये कवरेज कर रहे थे तो यहाँ पर सीआरपीएफ के एक जवान हमें मिले जो अपने परिवार के साथ आए हैं, बच्चों को यहाँ पर बैठाकर फोटो खींच रहे हैं। मतलब कैसा लगता है, आप खुद एक सेना से जुड़े हुए हैं, तो जब यहाँ पर इस तरीके की जो गाथाएं अपनी योद्धाओं की गा रहा है ये टैंक, और यहाँ पर अव्यवस्थाओं का आलम है?
देखो, मैं एक सीआरपीएफ का कांस्टेबल हूँ, मेरी पोस्टिंग पंजाब में है। मैं ये कहता हूँ कि इस टैंक की मतलब दुर्दशा बहुत ख़राब हो रखी है और इसको मतलब रंग रोगन पेंट मतलब होना चाहिए। और यहाँ पे सैलानी भी आते हैं, ये कि पर्यटक स्थल है अजमेर, और यहाँ पे हर बार पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी पे भी मतलब फंक्शन होते हैं। और अनेक इस टैंक को जब हमने अपने Pakistan और भारत के बीच जब 1971 में जब ये युद्ध हुआ था तो इसको हमने ध्वस्त करके अपने कब्जे में लेके आए। और आज इस टैंक की कोई देख रेख नहीं है, ना कोई वो ही है। और यहाँ पर अनेक ऐसी मतलब चल रहा है, यहाँ पे एक गार्ड की भी व्यवस्था होनी चाहिए मेरे हिसाब से तो। और इसका मतलब अगर इस पर अगर साफ सफाई रहेगी तो इसको ऊंचे दर्जे का होगा तो और भी इस पर मतलब आने वाले समय में और भी इसका मतलब वो होगा। अन्यथा 1971 में जब हमारे बहुत इस 1971 में जो शहीद हुए उनको हम याद करते हैं, जब भी जहाँ जहाँ इनके मेले फंक्शन लगाए जाते हैं हर जगह मतलब। और आने वाले समय में हम तो ये कहते हैं कि इसको मतलब और ऊंचे से ऊंचे मतलब इसको बनाया जाए।
नाम बताएं।
बहादुर सिंह, सिपाही जीडी सीआरपीएफ।
बिल्कुल, बहादुर सिंह जी हैं सीआरपीएफ के सिपाही। और मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, देखिए जब यहाँ पर इसका जीर्णोद्धार हुआ था सन, अ, पंद्रह पच्चीस एक दो हजार आठ में नगर सुधार न्यास के द्वारा यहाँ पर जीर्णोद्धार हुआ था। उस वक्त की जो मुख्यमंत्री थी वसुंधरा राजे जी, उनके द्वारा यहाँ पर, अ, 14 अगस्त को 2016 में यहाँ पर संपन्न किया गया था। और अब मैं आपको ये तस्वीरों में दिखा दूं, ये ताम्रपत्र है जो कि राजस्थान के अलग-अलग शहर, अलग-अलग जिलों से जो उस दौरान शहीद हुए थे, करीब 500 जो, जो सिपाही हैं अलग-अलग पोस्ट पर जो तैनात थे। अ, बात करें अगर हम कोटा, जिला कोटा की, तो मेजर राजेंद्र सिंह राजावत थे, 18 राज राइफल्स के वो थे। और उसके बाद अगर बात करें जिला गंगानगर की, तो मेजर हरबंस सिंह बहल, अ, थे। और तमाम तरीके की देखिए जिला जयपुर की अगर बात करें, मेजर रमेश बदलानी थे, अ, सुखविंदर जी थे, कांस्टेबल भंवर सिंह थे, जगन सिंह, तमाम इस तरीके के जो अलग-अलग, अ, शहरों से अलग-अलग, अ, जिलों से जो कांस्टेबल और अलग-अलग पोस्टों पर जो शहीद हुए थे सन 1971 भारत pakistan के युद्ध के दौरान, उन सभी के नाम यहाँ पर इस ताम्रपत्र पे लगाकर आने वाली जो आज की जो पीड़ पीड़ा आज आने जो इस वक्त की जो आ, लोग हैं, पीढ़ी है, उन्हें ये संदेश दे रही है कि देखिए किस तरीके से हमारे योद्धाओं ने, हमारे सैनिकों ने अपनी भारत pakistan के दौरान कितनी बड़ा युद्ध लड़ा था और वे जीते थे। सन 1971 की भारत की ऐतिहासिक विजय का प्रतीक, भारत के वीरों की गौरव गाथा का बयान करता ये pakistani tank, जिसे भारतीय सेना ने ध्वस्त किया था, कभी दुश्मन सेना की शान था, आज ये अजमेर की धरा पर नतमस्तक है। यह स्मारक उन वीर सैनिकों को समर्पित है जिन्होंने देश की रक्षा करते हुए अपने प्राण न्योछावर कर दिए थे। ये टैंक की तस्वीर है। और आप जब अब मैं बात करूं यहाँ की जो अव्यवस्थाओं का, गंदगी का, आप तस्वीरों में देख सकते हैं किस तरीके से देखिए यहाँ पर साफ सफाई नहीं है और यहाँ पर जो स्वान हैं वो यहाँ पर टहल रहे हैं, किसी प्रकार की कोई साफ सफाई की व्यवस्था नहीं है। जो खाना बदोश लोग हैं और यहाँ पर आए दिन यहाँ पर रहते हैं, लड़ाई झगड़े करते हैं, नशीले पदार्थ का सेवन करते हैं। अब मैं आपको तस्वीरों में और भी चीजें दिखाना चाहूंगा। इस तस्वीरों में आप देख सकते हैं जिस तरीके से खाना बदोश जो लड़के बैठे हुए हैं, आए दिन यहाँ पर लड़ाई झगड़ा भी होता है। और जो इनकी शान में जो ये ताम्रपत्र और लगाए गए हैं जिसमें अशोक चक्र दिखाया गया है, एयरफोर्स का निशान यहाँ पर दिखाया गया है। और जैसा कि हमें यहाँ पर पता पड़ा जब हम यहाँ पर आए तो शहीद भगत सिंह नौजवान सभा है जो एक आ, संगठन है, उनके द्वारा इसको गोद भी लिया गया था, मगर कुछ समय तक तो साफ सफाई हुई, मगर उसके बाद इसको अनदेखा यहाँ पर किया गया है। यहाँ पर देखिए जो शहीद भगत सिंह नौजवान सभा है उनके द्वारा इसको अच्छा रखने के लिए, इसको और सुंदर बनाने के लिए यहाँ पर हर पोल पर लाइट भी लगाई गई थी, जो लाइट आज की तारीख में नहीं है। यहाँ पर चैन भी लगाई गई थी, चैन के जो हुक है वो यहाँ पर दिख रहे हैं, वो भी यहाँ पर नहीं है। आ, जो चोर हैं, जो खाना बदोश हैं, वह यहाँ पर इनको उखाड़ कर ले गए। लाइट के साथ में एक गोल कांच का कवर भी हुआ करता था, वो यहाँ पर नहीं है। गंदगी का आलम सब जगह यहाँ पर बरकरार है। और देखिए खाना बदोश जो लोग हैं यहाँ पर, उन्होंने अपने गंदे कपड़े भी यहाँ पर रखे हुए हैं। और मैं आपको बता दूं सबसे बड़ी बात, जो खाना बदोश लोग हैं, जो लड़के हैं, वो यहाँ पर रहते हैं, नशीले पदार्थ का भी यहाँ पर सेवन करते हैं। इनकी सीढ़ियों पर जो नशीले इंजेक्शन हैं वह भी ये बयां कर रहे हैं कि यहाँ पर देखिए किस तरीके की अनदेखी जिला प्रशासन की नजर आ रही है। ये आप तस्वीरों में देख सकते हैं, ये जो इंजेक्शन है यहाँ पर नशीले इंजेक्शन यूज करते हैं खाना बदोश खाने की जो सामग्री है वो यहाँ पर आ, लावारिस यहाँ पर पड़ी है और नगर निगम द्वारा कोई साफ सफाई का इंतजाम नहीं किया गया है। तो NDTV Rajasthan के मार्फत हम अजमेर के जिला प्रशासन को, राजनीतिक दल को, सरकार को इस खबर के मार्फत ये दर्शाना चाहते हैं कि ये जो टैंक है Pakistan का ध्वस्त करके जो भारतीय सेना यहाँ पर जीत कर लाई थी, उसके जो जीत की गाथा वो टैंक यहाँ पर गा रहा है, तो उसका सम्मान यहाँ पर किया जाना चाहिए, उसकी व्यवस्था यहाँ पर की जानी चाहिए। NDTV Rajasthan अजमेर से पवन अटारिया।